वैशनव धर्म वैशनव संप्रदाई वैशनव धर्म में भगवान विश्नु को ईश्वर और पूरी श्रिष्टी का संचालन करता माना जाता है वैशनव धर्म के बहुत सारे उप संप्रदाई हैं वैशनव का मूल रूप सूर्य देवता की आराधना में मिलता है प्राचीन काल में वैशनव धर्म का नाम भागवत धर्म या पांचरात्र मत्था इस संप्रदाय के प्रधान उपास्य देव वासुदेव है जिन्हें छव गुनों, बुद्धी, शक्ति, बल, वीर्य, एश्वर्य और तेज से संपन होने के कारण भगवान या भगवत कहा गया है और भगवत के उपासक भगवत कहलाते हैं वैश्नव संप्रदाय के बारे में तथ्य विद्वानों के अनुसार लगभग 600E पूर्ग जब ब्राहमन ब्रंथों के हिंसा प्रधान यग्यों की प्रतिक्रिया में बौध चैन सुधार आंदोलन हो रहे थे तब यह धर्म अस्तित्व में आ गया था जोक्षत्रिय वश् विशेश वर्गों तक ही सीमित था श्रीमत भागवत गीता इस संप्रदाय का मान्य ग्र fabrics हैं वैश्नव धर्म के बारे में सामान्य जानकारी उपनिशदों से मिलती है इसकी उत्पत्ति भगवत धर्म से हुआ है वैश्नव धर्म के प्रवर्तक क्रिषन थे जो व्रिशन क कबीले के थे और जिनका निवास्थान मतुरा था विश्नु के दस अफ्तारों का उलेक मत्स्य पुरान में मिलता है जो की इस प्रकार है मत्स्य कच्छप वराह नरसिंग वामन परशुराम राम प्रिश्न बुद्ध और कलकी वैशनव धर्म में इश्वर को प्राप्त करने क के ये सारवधिक महत्व भक्ति को दिया गया है वैशनव संप्रदाय के अन्य नाम पांच रात्रमत वैशनव धर्म भागवत धर्म आदी हैं भागवत धर्म शुरुवात में क्षत्रियों द्वारा चलाया हुआ उपासना का मार्ग था वैशनव धर्म के तीरत स्थल इस मतुरा, अयोध्या, बद्रीधाम, तिरुपती, बालाजी, श्रीनात, द्वारकाधी, शादी, रिगवेद में वैशनव विचारधारा का उलेख मिलता है वैशनव संसकार, वैशनव मंदिरों में भगवान विश्नु, राम और प्रिश्न की मूर्टिया होती हैं इस धर्म यह सात्विक मंत्रों को महत्व देते हैं, सन्यासी जनेव धारन कर पितामबरी वस्त्र पहनते हैं और हाथ में कमंदल तथा दंडी रखते हैं, जबकि सामान्य लोग भी जनेव धारन कर सकते हैं वैश्नव धर्म की लोग सूर्य पर आधारित व्रत उप्वास करते हैं, वैश्नव दाह संसकार, व्रित शरीर को जलाने की रीती हैं, यह चंदन का तिलक लगाते हैं, वैश्नव साध्मों को आचार्य, संत, स्वामी, महत्मा आधी कहा जाता है